मान के साथ मेरे साथ चले मैं आपको ले आया हूँ पंद्रमी शतापदी के द्रिपुरा में और ये हैं महाराजा धर्म मानिक के प्रथम का राज दर्पार द्रिपुरा पर शासन करने वाले चंदरवंश का इदिहास इतना वज़स्वी है कि उसे बार-बार कहा और सुना जाना चाहिए प्राचीन काल में चंदरवंशी समराट यायाती के पांच पुत्र हुए पुरु, यदु, परवसु, अनू और द्रोहियू सभी ने अलग-अलग दिशा में जाकर अपने राजवंशों की स्थापना की द्रोहियू दक्षिन पुरु दिशा की ओर गए और कपिल मुनी के आशीरवाद से सागर द्विप में अपना राज़े स्थापित किया कपिल मुनी ने आशीरवाद देते हुए कहा था त्रवेग नागरिम मुश्रभं महराज़ द्रोहियू के 27 वे बन्शच पूर्व दिशा की ओर गए जहां उन्होंने किरातों को परास्त किया वहीं प्रामपुत्र और कपिला नदी के संगम पर एक नया नगर बसाया गया जिसका नाम त्रवेग था त्रवुरा के वलिक शब्द नहीं कृपा है शिव और शक्ति की पीट माला तंक्र में स्वयम महादेव ने ये खोशना की है कि धर्ती पर जहां भी माता सती के अंग पर वहीं शक्ति पीट की स्थापना पर उसी क्रंथ में संकलित एक श्लोप विका गया है त्रवुरा में देवी का दाहिना पैर गया पूजनिय देवी को त्रवुरा सुंदरी कहा जाता है और यहां स्थापेद शिव का नाम त्रवुरेश भहलो हुआ और इस तरह शुरुवात हुई एक केर्दीवान राजवन्ष की जिसने करीब तीन हजार साल तक आरे वर्थ के इस माहान भाग पर शासन किया माहभारत, पुरा और अंगिनत शास्त्रों में त्रवुरा का उलेख मिल जाता है इसके अनावा कई प्राजीन पुरा लेखों के साथ साहित्यक ग्रंथों में भी त्रवुरा का वर्णन किया गया है मुगल इत्यासकार अबुल फजल आईने अगबरी में लेखते हैं बाडे प्रांथ के पास एक आजाद राज्य है इसे त्रवुरा कहते हैं इसके राजा का नाम विजय मानिक्या है इस राजा के पास दो लाग पैदल सेना और एक हजार हाथ ही त्रवुरा के इत्यास्यत्वा परिचित हो गए अब इस कथा के सुत्रधार से भी मिलने जी शुब्रकांत उज्वलमुक उन्नत गुंबल राजसी चब सारा विश्वल मुझे सम्मान से उज्यंत महल कहकर पुकारता है 1897 के भुकंप में अगरतरा का राज महल भी बुरी तरह से उक्षतिक रस्थ हुआ तब महराजा राधा किशोर मानिक्या ने 1901 में मेरा निर्मान करवाया मेरी इमारत में रोमन और मोगल कला का मिश्ण देखा जा सकता है अपने दो तालावों और दोनों तरफ बने खुबसूरत फूलों के बागों के साथ मैं आगंतुकों का स्वागत करता हूँ यहां के परवत द्रिप्रवासियों के अदमने सोभाव के चिन है नदियां जैसे कला और संस्कृति की आविरल अधारा का प्रतिपल यहां के उदार चंगल जीवन को हश्रे देते हैं और यहां कि का फितिक सुंगर ता वेडिक कभ्यों कि का ना सियाद भूते है अभी हमारा पिताओ जी आएंगे तब लेगा चाह साला मेंगिला उप प्रमेर नदिये साथ पुष्करू लेगोजा प्रपुरा राजी के शाही गदीग पर उकीरा गया संस्कृत वाक्यान शिव यहां के विरों का उठ्खोश्वी है और पिर्णा है किल विदुर वीरता सार में कम वीरता से अधिक आविश्चर और कुछ ही नहीं ऐसे माल आधर्श वाले विरों की भूमी पर शिव और शक्ती परोक्ष रूप में बस्ते हैं तो धर्म यहां के नरेशों के रूप में प्रत्यक्ष आवतार लेता रहा यहां 184 शूरवीर धर्मावतार राजाओं ने राज किया विस अंघर्ष के लिए सदा प्रस्तुत रहे और पलिदान के लिए सदाइवत अत्पर तृपुरा के प्रतम नरेश से लेकर अंतिम शासत ने अपना सर्वस्व देकर इस परंपरा का निर्वाहा तिया इस राजवंश के अंतिम प्रजापालग बाहराज बीर विक्रम किशोर मानिक के बहादुर को जब याद करता हूँ तो याद आता है उनका समर्पन तृपुरा को विकसित करने और आपनी बनाने की उनकी प्रतिपतता और साथ ही याद आता है वो एक दिन जब मेती में हमसे विश्वास खात किया मई 1927 भारत की स्वतंत्रता किवल तीन महिने की दूरी पर थी भारी अनिस्थितिता का समय था देश की तरह ही राचे में भी विगटन कारी शक्तिया सर उठा रही थी परन्तु महाराज का अश्रय था सुच्जनता निश्चिन्त थी अपने कर्तब विक्य प्रति सजक महाराज बीर बिक्रम हर कतिवधी पर नजर रखे थे पर इस पीच रोग में उन्हें आखेरा देखते हैं देखते उनकी तबियक बिगरने लगी 17 मई 1947 के दिन महाराज का दिहांत हो गया धर्म का पार्थिव स्वरूप लुप्त होते ही अधर्म का तमस पढ़ने लगा जो बात पहले दवी जबान में कही जा रही थी वो अब सडकों पर गुर्राते नारों में सुनाई देने लगी पाकिस्तान, सिंदाबाद, लड़के रेंगे हिंदुस्तान राच्जी का स्टेतुर ताव पर लला था और भाय था हजारों वर्षों से सहेजी हुई परंपरा और संस्कृतिके विलप्त हो जाने का परंतु ऐसी चुनोतियां त्रिपुरा के लिए नहीं कहां थी काल की परिक्रमा के लिए निकलता हूं तो तेर्वी सदी पर आकर रुप जाता हूं ये वो समय था जब तलवार लहराते बर-बर आजदाय राज्य की सीमा लामने लगे थी तेर्वी शताब्दी की शिर्वात में त्रिपुरा का राज-काज महराज चेंतुमफा ने सभाला एक दिन शिगार खेलते हुए महराज ने जंगली वरहा को अपने तीर का रिशाना बनाया पर तो उसी समय उस वरहा को राज-कुमारी नैठोक्ति का तीर भी आ लगा था संयोग से इन दोनों का मिलना हुआ जिसका परिना वेवहा था किन्तु ये बात कोई नहीं जानता था कि इस संयोग का बड़ा प्रभाव त्रिपुरा के भवश्य पर पढ़ने वाला था बंगाल और त्रिपुरा की सीमा बनकर मेघना नदी बाहा करती थी जब बंगाल पर मुस्लिम शासकों का खबजा हुआ तो त्रिपुरा भी सुरक्षित ना रहा बंगाल की और से लूट बाट करने हिरावन्त खान अकसर त्रिपुरा में घुस्पैट करने लागा महराज चेहीं तून फाने लो तेरे को खदेर भगाया परन्तू हीरावन्त खान फिर लौटा और इस पार उसके साथ गौर की विशारत की सेना भी की महराज असमंच से पड़कर लेकिन महराणी ने थोक्ती ने उन्हें आश्वस्त करते हुए कहा कि हीरावन्त खान की सेना का मुकाबला वो स्वयम करेंगे और महराणी ने ऐसा ही किया विक्राल गच पर सवार महराणी नई थोक्ती कुरुधु माता तृपुरा सुंद्री का रूप लग रही थी उनका हाथी ऐसे गरश्ता था मानौ इंद्र के रावत को चुनाती दे रहा हुए महराणी की जीतकार ने तृपुरा की सेना को और अधिक प्रोचसाहित किया और अपने पराक्रम से तृपुरा के वीरों ने अपने राज्य की रक्षा की 1240 में हुए इस युद्ध में तृपुरा की जीत हुई 15 सदिक यंत में महराज धन्य मानिक्य का उदय हुआ जो उतना ही नाट किये था जितना चंद्रकुप्त मौरे द्वारा राज्य प्राप्त करना शड्यंत्रकारी सभासदों और सेना पत्यों का बद्ध कर उन्होंने अपना अधिकार पाया महराज धन्य मानिक्य में कई युद्धा भ्यान चलाए एक और कुक्यू के किले पर और घुद तरीके से चड़ाई कर उन्हें हराया और बर्मा तक अपने रज्ज को भैला दिया तो दूसरे तरफ आरकान को जीतने के लिए सतत प्रयास किया महराज के विश्वास पात्र सेना बती राय कचार और उनके छोटे भाई राय कौसुम उनके अवेध कवच और प्रमुक्षस्त्र थे दोनों ही प्रखर वीरों ने कई उद्धों को जीतने में एहम भूमिका निभाई प्राक्रम के साथ साथ महराज धन्यमानिक्य में रचनात्मक ऊर्जा भी कूट-कूट कर भरी थी उनके राज में सीमाओ के दिस्तार के साथ साथ कला का भी प्रसार हुआ उनके द्वारा बनवाए गए चतुरदश देवता मंदे, मा त्रपुरा सुंद्री मंदे और भैरव मंदे इस बात को सिद्ध करते हैं सत्रवी सदी में राजपत पर न्यूक्त हुए माहराज गोविन मानिक्य ने तो अपने आयन सावादी और दयालू प्रविति के कारण अपना राजपाट कर दवा दिया वे जंगलों में भटके फिर भी कभी सत्पत को नहीं त्यागा 1670 में माहराज गोविन मानिक्य आरकान में निवास कर रहे थे उन्हें खोचते हुए मुगल शहजादा शूजा आरकान पहुँचे और उनसे सहायता मांगी और उन्होंने आश्रे दाता का धर्म निर्भाय हो करने पाया माहराजिक कृष्ण मानिक्य का शमशेर घाजी से लंबा संघर्ष चला अपने प्रजा को शांती और संब्रधी प्रदान करने के लिए 1770 में माहराज ने उदेपूर की जगा पुराने अगरतला को अपनी रायधानी बनाया परंतु शांती कुछी समय किली में पाई अंग्रेजों के पाउं भारत में पढ़ चुके थी 1761 से तिर्पुरा और इस्ट इंडिया कंपनी में संघर्ष शुरू हुआ युद्ध के मैदान में भाराज कृष्ण मानिक्य का पलरा हमेशा भारी राया परंतु अपनी कूठ नीति से अंग्रेज अपनी पत्र मजबूत करते गए समय तेजी से बतला मुग्लों का पतन हुआ और अब सप्या अंग्रेजों के हाथ में चलिए इस परिवर्थन के बात की मानिक्या अपना कर्दवे निभाते रहे 1830 में महाराज कृष्ण किशोर मानिक्ये ने वर्तमान अगरतला की नीव रखी फिरादमन हुआ उस राजपुरुष का जो द्रिपुरा में आधरिक्ता की लहर लाने वाला वदीरत बना 1862 में महाराज आप बीर चंद्रमानिक के ने सर्ता सम्हाली अब निलर्थ यूद्ध बंध हो चुके थे और प्रगती शेल विजारों से त्रिपुरा की रूप लिखा बदलने लगी थे जहां एक और सामाजिक सुधार हो रहे थे वहीं नए व्यवस्थाओं का गठिल भी हो रहा था महाराज का सबसे बड़ा योगदान कला के प्रत्साहर के रूप में रहा थे व्यवास्तर में संगीत, साहत्य, लोक साहत्य और फोटोग्रफी के पार्खी थे महाराजा बीरचंदर के फोटो कला इतनी व्यापक रूप से लोकप्रिय हुई कि अमेरिका की फोटोग्राफिक पत्र का प्रतिकल फोटोग्राफर ने अपने कंपने महाराजा की सचित्रित जीवनी प्रकाशित की महाराज नए-नए प्रयोग करने के लिए विठ्ठा थे उन्होंने अपने ही कैम्बे से खुद अपनी और महाराणी की तस्वीर दी ये इतिहास की पहली सेलफी थे उनके दरबार के नबरतनों में टेश भर से आये कलावे की शामिल थे और जल्द ही ये भारत के महानतम कवी के संपर्ट में भी आये अपनी जीवन संगनी महाराणी भानुमती तेवी की अकस्मात मृत्यू से संतावरे महाराज को शोक सागर से उभारा एक युवा कवी द्वारा रचित कविता भगलू रिदे ने उस प्रतिभावान परंतु अनजान कवी का नाम था रवींद्रनाथ टैगोर इस घटना के बाद से त्रिपुरा के राज परिवार और टैगोर में एक अटूट संबंध मन गया टैगोर ने महाराज की साहता से त्रिपुरा के इतिहास का अध्यान किया और उसे अपनी अमर कृतिम, राजरिशि, विसर्जन और मुकुट में स्थान दिया महाराजा बीर्चंद्र मानिक्य के बाद महाराजा राधा किशोर मानिक्य से भी टैगोर के घलिष्ट संबंध रड़ी त्रिपुरा के राज परिवार में भी शांति निकेतन और अन्य सुधार कारियों में टैगोर को आर्थिक और नैथिक समर्थन देकर अपनी मित्रता निभाए बिटिच राज त्रिपुरा के लिए शांति का काल रहा परन्तु जब जब पराक्रम दिखाने का अफसर आया त्रिपुरा के रणबांकुरों ने अपनी वीर्था से विजेश्री और प्रशंसा बटो लिए द्वितिये विश्व युद्ध के समय जब जापानी वाज भारत की ओर अग्रसर थी तब त्रिपुरा ने बर्मा में हो रहे युद्ध के ही अपनी सेना फेजी और भारत पर जापानी आतिकरमन को रोकने में एक मात्वपूर सैने भूली का निभाई महराजा पीर बिक्रम द्वारा तैयार की गए फर्स्ट त्रिपुरा रैफलस में जापानी अतिकरमन को पुचल कर रख दिया अंग्रेश अफसरों से सम्मान और प्रशंसा पाकर त्रिपुरा के बीरों ने मात्र भूनी को गौर प्रदान किया उच आदर्शों और महा नरेशों वाला मानिक के राजवन कभी भी अपने राजधर्म से लोक नहीं हुआ पर सच तो ये है हर उज्वल सुर्यत अपनी यात्रा पूरी कर अस्त हो ही जाता है भारत के आजादी से तीन महीने पहले महाराज बीर बिक्रम किशोर मानिक के बहादूर का निथन त्रिपुरा के लिए प्रराय के समान था उनके बाद उनके चौधा वर्षी पुत्र महाराज गिरीट बिक्रम किशोर मानिक्य को तृपुरा का राजा घोशित किया गया और शासन की बाद धोर उनकी माता महाराणी गंचन प्रभा महादेवी ने संभा ले परंतु महाराज पीर बिक्रम कि मृत्य के बाद एक दिन ऐसा नहीं बीता जब राज्जे में तंगा फसाद ना हुआ हो तृपुरा की सरकार अलाजक तक योर बढ़ रही थी हरोर मार काट मची थी और उस पर तृपुरा पर पाधिस्तान का कबजा होने का खत्रा अलग से था इस घोर निराशा के काल में एक बार फिर नारी शक्ती में राज्जे की रक्षा की तेर्भी सदी में महाराणी तृपुरा सुंदरी ने दुश्मन से लोहा लेने के लिए तर्वार उठाई की अब वर्षों बाद ख्यत्राणी कंचन प्रभा महादेवी ने महतपूर्ण मिरने लेकर अपने राच्च को सुरक्षित किया महाराणी में ततकालीन केंद्री ग्रह मंत्री वल्लब भाई पटेल को तृपुरा के हालात से अवगत कराया बाद में महाराणी खुद नहीं दिल्ली में केंद्री ग्रह मंत्री पटेल के साथ इस मुद्दे पर चर्चा करने थे अतरिक्त बलों को तृपुरा भेजा गया और राज्य के स्थिति में सुधार हुआ 9 सितंबर 1949 को तृपुरा विलय संजोते पर महाराणी ने अस्ताफशर की जिसके परिणाम स्वरूप तृपुरा भारत का पाठसी राज्य बंगे मानिक्त्य राजबंश का गौरवशाली राज्य काल पून हुआ और तृपुरा एक उज्वल भविश्य के और बढ़ चला आज तृपुरा भारत का पीसरा सबसे छोटा राज्य है परंतु इसके परिधी में हजारों वर्षों का प्रिणा दाय के पिहास है उतकृष्ट कला है, विस्तृत ज्यान है और संजोई हुई धरोहर है भारत की संस्कृति की तृपुरा का श्रेष्ट संसाधन उसके नागरिक है जिने विरासत में वो गुर मिले हैं जो इस राज्य को निगंतर चर्मा उतकुष के और ले जा रही है यहां बच्चों को बुनियादी शिक्षा मुफ्ति जाती है और साख्षक्ता में तृपुरा देश के कई राज्यों से काफी आदे हैं जहां एक और इस प्रदेश में प्राकृतिक संसाधनों का मुल्य भंडार है वहिया के मंदिय, महल और प्राकृतिक सांतरिय हर वश अनगिनत पर्यादकों को अपनी हुरा अखर्षित करते हैं तृपुरा नाम की काफर में संभावनाओ का असीम सागर है किल विदूर वीर्दा सार में कम काफर्ष अपने दिल में दी है कर्मर्द तृपुरा वासी अपने राजी को देश का गौरव बनाने के लिए सतक प्रयासरत है सबकी मन्षा बस यही है ओजस्वी तृपुरा तेजस्वी तृपुरा उज्यम्त तृपुरा की योग्यांतर तक जये दूदाश फजस्वी तृपुरा कर दो कर दो कर दो sounds को अटन आज साथ एड़ान कि कि अना रगातामना तर।